नमस्कार, my name is Rahul, welcome to new Direction Classes 2.0। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे currentaffairs 2022 से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्न। सारे के सारे प्रश्न वन लाइनर होंगे क्योंकि हमारा प्रयास है कि हम कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न डिस्कस कर सकें। इसी सीरीज़ में एक वीडियो पहले ही अपलोड कर दी गई है, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है then please do watch it, because हमने उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी डिस्कस कर लिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाल ही में किसे डॉक्टर सी नारायण रेड्डी राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है डॉक्टर प्रतिभा रे को। भारत और किस देश के बीच अल नजाह फोर संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ? तो ये हुआ है भारत और ओमान के बीच। हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ यात्रा शुरू की गई? ये शुरू की गई है छत्तीसगढ़ में। वित्त वर्ष 2021 और 22 के दौरान भारत में किस देश ने सर्वाधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किया है? ये किया है सिंगापुर ने। हाल ही में किस राज्य में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की आधारशिला रखी गई? ये रखी गई है झारखंड में। हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस देश से दो M H sixty Romeo multipurpose helicopter प्राप्त किए हैं? ये प्राप्त किए हैं अमेरिका से। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में मीराबाई चानू ने किस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? ये जीता है 49 किलोग्राम। प्रतिवर्ष भारत में मुस्लिम महिला अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 1 अगस्त को। हाल ही में किस राज्य में मिंजर मेला का आयोजन हुआ? ये हुआ है हिमाचल प्रदेश में। अगस्त 2022 में भारत और किस देश के बीच एक्स विनबैक्स 2022 सैनिक अभ्यास आयोजित हुआ? ये हुआ है भारत और वियतनाम के बीच। महिला यूरोपीय चैंपियनशिप फुटबॉल प्रतियोगिता 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है इंग्लैंड ने। चर्चा में रही द लाइट विकेरी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसके लेखक हैं मिशेल ओबामा। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में चिंता सेउली ने वेटलिफ्टिंग के किस भार वर्ग में स्वर्ण पदक जीता? ये जीता है 73 किलोग्राम भार वर्ग में। हाल ही में द्रास में point five one four zero Kargil sector का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो अब नया नाम है गन हिल। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? ये है साथियों केरल। पिच ब्लैक 2022 युद्ध अभ्यास किस देश में आयोजित हुआ? ये हुआ ऑस्ट्रेलिया में। 1 अगस्त 2022 को किस राज्य में अदीमपुरम महोत्सव मनाया गया? ये मनाया गया है तमिलनाडु में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना का शुभारंभ किया है? ये किया है कर्नाटक ने। हाल ही में चर्चा में रही मनीषा रोपेटा किस देश से संबंधित हैं? ये है पाकिस्तान से। हाल ही में किस राज्य ने छात्रों को डिजिटल जाति प्रमाण पत्र जारी करने के लिए मिशन भूमिपुत्र लॉन्च किया है? तो ये किया है असम ने।
भारतीय मिक्स्ड बैडमिंटन टीम ने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन सा मेडल जीता? तो ये है रजत पदक। हाल ही में किस राज्य सरकार ने चिराग योजना शुरू की है? ये शुरू की है हरियाणा ने। हाल ही में जारी वर्ष 2022 के लिए फॉर्च्यून ग्लोबल 500 की सूची में कौन सी कंपनी शीर्ष पर है? तो ये है वॉलमार्ट। अक्टूबर 2022 में भारत और किस देश के बीच एक मेगा सैन्य युद्ध अभ्यास आयोजित किया गया? तो अक्टूबर 2022 में इसके साथ अमेरिका के साथ। हाल ही में चर्चा में रहा पहला सर्व महिला स्वतंत्र समुद्री टोही और निगरानी मिशन की कप्तान कौन थी? तो इनकी कप्तान थी, इसकी, इसकी कप्तान थी आंचल शर्मा। किस राज्य में ऑपरेशन मुक्ति अभियान चलाया गया? तो ये चलाया गया था उत्तराखंड में। लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला कहाँ पर है? लंगत सिंह कॉलेज खगोलीय वेधशाला ये है बिहार में। तेजस्विनी शंकर ने राष्ट्रमंडल खेलों 2022 की एथलेटिक्स स्पर्धा में पुरुषों की ऊंची कूद में कौन सा मेडल जीता? तो इन्होंने जीता है कांस्य पदक। अगस्त 2022 में डीआरडीओ ने laser guided anti tank guided missile यानी कि एटीजीएम का परीक्षण किस युद्धक टैंक से किया? तो ये था अर्जुन। किस देश में दुनिया की पहली वर्टिकल सिटी the line बनाई जा रही है? ये बनाई जा रही है सऊदी अरब में। किस देश ने चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान दानोरी लॉन्च किया है? ये क्या है दक्षिण कोरिया ने। किस राज्य में राज्य पुलिस की एकीकृत कमान और नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया गया, जो देश में अपनी तरह का पहला ऐसा केंद्र है? ये है साथियों तेलंगाना। किस राज्य में स्थित ओमकारेश्वर बांध पर दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बन रहा है? तो ये है मध्य प्रदेश में। कौन विश्व अंडर ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं? ये हैं रूपल चौधरी। बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारतीय पैरालिफ्टर सुधीर ने कौन सा पदक जीता? इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 7 अगस्त को। हाल ही में किसने 5 दिवसीय उपग्रह संचार अभ्यास स्काईलाइट आयोजित किया? ये किया था भारतीय सेना ने। किस टाइगर रिजर्व में मोदी सर्किट विकसित किया जा रहा है? ये किया जा रहा है कार, कार्बेट टाइगर रिजर्व में। बढ़े चलो अभियान किस मंत्रालय द्वारा आयोजित करवाया गया? ये करवाया गया संस्कृति मंत्रालय द्वारा।
हाल ही में किसने ऑपरेशन यात्री सुरक्षा का शुभारंभ किया? ये किया है रेलवे सुरक्षा बल ने। कॉमनवेल्थ गेम 2022 में निकहत जरीन ने बॉक्सिंग में महिलाओं के किस भार वर्ग में गोल्ड मेडल जीता? ये जीता है 48 से 50 किलोग्राम भार वर्ग में। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 7 अगस्त को। अगस्त 2022 में किसे वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी कि सी एस I R की पहली महिला महानिदेशक नियुक्त किया गया? ये हैं Nallathambi Kalaiselvi. Under twenty SAFF football championship 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है भारत ने। तिब्बती गुरु दलाई लामा को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान दीपाल आर्यन जिम डस्टन से सम्मानित किया गया? इनको सम्मानित किया गया लद्दाख में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी जिलों में एक एक संस्कृत ग्राम विकसित करने की घोषणा की है? ये की है उत्तराखंड ने। मिस इंडिया यूएसए 2022 का खिताब किसने जीता? ये जीता है आर्या वालवेकर ने। हाल ही में भारत के पहले हिमालयन मसाला उद्यान का उद्घाटन कहाँ किया गया? ये किया गया रानीखेत में। हाल ही में किस देश में दुनिया का पहला कृत्रिम भ्रूण विकसित किया गया? ये किया गया था इजराइल में। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा? भारत रहा चौथे स्थान पर। प्रतिवर्ष विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 9 अगस्त को। ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया के सहयोग से हिम ड्रोन एथान कार्यक्रम का आयोजन किया गया इसके द्वारा भारतीय सेना। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय शतरंज संघ का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? विश्वनाथन आनंद। भारत और किस देश के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास एक्स वज्र प्रहार 2022 आयोजित हुआ? तो ये है देश अमेरिका। हाल ही में किस राज्य सरकार ने गन्ने की उपज बढ़ाने के लिए पंचामृत योजना शुरू की? ये शुरू की उत्तर प्रदेश ने। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में परवाज अभिनव मार्केट लिंकेज योजना शुरू की गई? ये शुरू की गई है जम्मू कश्मीर में। डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया गांधीनगर में। हाल ही में कौन भारत के पचहत्तरवें ग्रांड मास्टर बने हैं? ये हैं वी प्रणव। प्रतिवर्ष विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 10 अगस्त को। किस देश ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े स्थल पादांग को पचहत्तरवें महाराष्ट्रीय स्थल घोषित किया है? तो पचहत्तरवां महाराष्ट्रीय स्थल घोषित किया है, तो ये किया है सिंगापुर ने।
चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड 2022 में ओपन श्रेणी में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो ये है उज्बेकिस्तान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा दूसरी पीढ़ी के इथेनॉल संयंत्र का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो ये है पानीपत, हरियाणा में। किस देश की टेनिस खिलाड़ी सेरेना विलियम्स ने संन्यास की घोषणा की है? तो ये है अमेरिका से। हाल ही में कर्नाटक सरकार ने किसे कर्नाटक रत्न अवार्ड से सम्मानित किया है? तो ये है पुनीत राजकुमार। वर्ष 2021-22 के लिए AIFF का सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर किसे चुना गया? तो ये है सुनील छेत्री। प्रतिवर्ष विश्व शेर दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ये किया जाता है 10 अगस्त को। पशुधन को त्वचा रोग से बचाने के लिए कौन सी स्वदेशी वैक्सीन लॉन्च की गई? आंसर इज लंपी प्रोवैक। हाल ही में रूसी रॉकेट सोयूज ने किस देश के उपग्रह खयाम का प्रक्षेपण किया? तो ये किया, तो ये था, ये भाई दिल्ली गलत है ये, तो ये था रॉकेट, ईरानी रॉकेट। तो रूसी रॉकेट सोयूज ने ईरान देश के उपग्रह खयाम का प्रक्षेपण किया, तो इसका आंसर है ईरान। हाल ही में किस राज्य सरकार ने नेथन्ना बीमा योजना लॉन्च की? तो ये योजना है तेलंगाना की। तो ये थोड़ी सी यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है। नेशनल स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग प्रतियोगिता 2022 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया था उत्तराखंड में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना लागू करने का निर्णय लिया है? तो ये है मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना मध्य प्रदेश। प्रतिवर्ष विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 अगस्त को। किस नदी पर दुनिया के सबसे ऊंचे पुल के गोल्डन जॉइंट का उद्घाटन किया गया था? ये किया गया था चिनाब। हाल ही में चर्चा में रहा लेंगिया हिनिया क्या है? तो ये एक वायरस है। हाल ही में कौन सा देश सैनिटरी प्रोडक्ट्स को फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो ये देश है स्कॉटलैंड। हाल ही में किस देश की वस्तुकार Marina Tabassum Lisbon Triennale lifetime achievement award जीतने वाली पहली दक्षिण एशियाई महिला बन गई हैं? तो ये है बांग्लादेश से। हाल ही में किस राज्य में एक विधायक एक पेंशन योजना लागू की गई? तो ये लागू की गई पंजाब में। भवानी देवी ने कॉमनवेल्थ फेंसिंग चैंपियनशिप 2022 में सीनियर महिला सबरे व्यक्तिगत वर्ग में कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने जीता स्वर्ण पदक। दूसरे उत्तर पूर्व ओलंपिक खेल 2022 कहाँ आयोजित किए गए? तो ये थे मेघालय में। 15 अगस्त 2022 को भारत ने कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया? तो भारत ने छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया। हाल ही में चर्चा में रहा निपम किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है बौद्धिक संपदा से।
भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो सेवा किस शहर में शुरू हो गई? तो ये होगी कोलकाता में। भारत की पहली सेलाइन वाटर लॉल्टेन का क्या नाम है? तो ये है रोशनी। भारत डिजिटल मुद्रा स्वामित्व में शीर्ष 20 वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं की सूची में कौन से स्थान पर रहा? तो भारत रहा सातवें स्थान पर। हाल ही में किस राज्य ने अगस्त्य मलाई हाथी रिजर्व की घोषणा की है? ये की है तमिलनाडु ने। हाल ही में फुटबॉल का UEFA सुपर कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है रियल मैड्रिड ने। हाल ही में किस देश ने टाइगर रेंज देशों टी आर सीज की पूर्व शिखर बैठक की मेजबानी की? तो ये की है भारत ने। प्रतिवर्ष विश्व अंगदान दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है तेरह अगस्त को। स्वतंत्रता दिवस 2022 पर कौन सी तोप पहली बार लाल किले पर 21 तोपों की सलामी का हिस्सा बने? तो ये है ए टी ए जी तोप। ओमिक्रॉन वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा है? ओमिक्रॉन वैक्सीन को तो ये है ब्रिटेन। नवरोज उत्सव किस धर्म से संबंधित है? तो ये संबंधित है पारसी धर्म से। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में ग्राम रक्षा गार्ड योजना 2022 लागू की गई? ये की गई जम्मू कश्मीर में। हाल ही में भारत ने किस देश की नौसेना को पहली बार डोर्नियर 228 समुद्री निगरानी विमान सौंपा है? तो ये सौंपा है श्रीलंका को। चर्चा में रही गार्डा झील किस देश में स्थित है? तो ये है इटली में। हाल ही में किसने सतत विकास लक्ष्यों यानी एस डी जीज से संबंधित मंथन मंच का शुभारंभ किया है? तो ये किया है प्रधान वैज्ञानिक सलाह कार्यालय ने। सुल्तान अजलन शाह कप अंतर्राष्ट्रीय पुरुष हॉकी टूर्नामेंट 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया था मलेशिया में। हाल ही में विलियम रूटो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ये बने हैं केन्या के। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस वायरस के वेरिएंट का नाम क्लेड्स one two A two B दिए हैं? तो ये दिए हैं मंकी पॉक्स को। हाल ही में किस राज्य का आदिवासी जिला मंडाला देश का पहला कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बन गया है? तो ये है मध्य प्रदेश। डिटोल स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम किस राज्य में शुरू की गई एक पहल है? तो ये है उत्तराखंड राज्य की पहल। चरखा चाक उत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो ये मनाया गया मध्य प्रदेश में।
रेडक्लिफ रेखा भारत और किस देश के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो ये है भारत और पाकिस्तान के बीच। चर्चा में रहा उपग्रह ट्रैकिंग पोत युआंग वांग किस देश से संबंधित है? तो ये है चीन से। विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। पहले दो वर्ष में बच्चों के विकास पर ध्यान केंद्रित करने के लिए हाल ही में शुरू किए गए राष्ट्रीय अभियान का क्या नाम है? तो इसका नाम है पालन 1000। वोस्तोक 2022 सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ रूस में। मादक पदार्थ, मादक पदार्थों के तस्करों से जुड़ा भारत का पहला पोर्टल कौन सा है? तो ये है निदान पोर्टल। भारतीय रेलवे की सबसे लंबी मालगाड़ी का क्या नाम है? तो ये है सुपर वासुकी। जल जीवन मिशन के तहत 100% हर घर जल प्रमाणन हासिल करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? ये है गोवा। विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 19 अगस्त को। हाल ही में हर घर जल प्रमाणित देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो राज्य तो है गोवा और केंद्र शासित प्रदेश है दादरा नगर हवेली व दमन और दीव। किस राज्य ने Vidyarath school Vidyarath school on wheels परियोजना लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है असम ने। सत्तरवां प्रवासी भारतीय दिवस 2023 कहाँ पर आयोजित होगा? ये आयोजित होगा इंदौर में। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने make India number one mission launch किया है? तो make India number one mission ये लॉन्च किया है दिल्ली ने। वर्ष 2022 में स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन कब किया गया? तो ये किया गया था 16 से 31 अगस्त तक। वर्तमान में केंद्रीय गृह सचिव कौन है? तो ये है अजय कुमार भल्ला। विश्व मच्छर दिवस मॉस्किटो डे कब मनाया जाता है? तो ये है 20 अगस्त को। नमस्ते योजना सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और किस मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है? तो ये है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय और आवास एवं शहरी कार्य मंत्रालय की संयुक्त पहल। हाल ही में लॉन्च किए गए मत्स्य सेतु मोबाइल ऐप के ऑनलाइन मार्केट प्लस फीचर का क्या नाम है? तो इसका नाम है एक्वा बाजार। चर्चा में रही मनीषा कल्याण किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध है फुटबॉल से। किस राज्य सरकार ने ग्रामीण आजीविका पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? ये की है छत्तीसगढ़ ने। एक्सरसाइज पिच ब्लैक 2022 किस देश में आयोजित हुई? तो ये हुई ऑस्ट्रेलिया में। महिला पुलिस का दसवां राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 कहाँ शुरू हुआ? तो ये हुआ शिमला में।
अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? तो ये है अंतिम पंगल। चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो ये है शहीद भगत सिंह के नाम पर। विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 अगस्त को। भारत की पहली हाइड्रोजन ईंधन सेल बस का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो ये किया गया पुणे में। अगस्त 2022 में इस राज्य के मिथिला मखाना को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया बिहार को। इस कंपनी ने मंकी पॉक्स रोग के परीक्षण के लिए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित आरटीपीसीआर किट विकसित की है? तो ये विकसित की है ट्रांस एशिया बायोमेडिकल्स ने। चर्चा में रहा आर्टेमिस तीन किस देश का क्रू मून लैंडिंग मिशन है? तो ये है अमेरिका का। किस राज्य सरकार ने देश की पहली नाइट सफारी शुरू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो ये दी है उत्तर प्रदेश ने। Rajiv Gandhi centre of advance technology का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? ये किया गया है साथियों जयपुर में। अगस्त 2022 में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की एक आवक्ष प्रतिमा का अनावरण किया? तो ये किया था पराग्वे में। अमेरिका और किस देश के बीच सबसे बड़ा संयुक्त सैन्य अभ्यास उल्ची फ्रीडम शील्ड आयोजित हुआ? तो ये हुआ है अमेरिका और दक्षिण कोरिया के बीच में। सिल्क मार्क एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय दास व्यापार और उसका उन्मूलन स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 23 अगस्त को। गरबा किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये है गुजरात का। 14 से 21 अगस्त 2022 तक आयोजित खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर पंद्रहवां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो ये था भारत का स्थान तीसरा। पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ? तो ये हुआ कनाडा में। डीआरडीओ द्वारा विकसित V R S R S A M क्या है? तो ये है सतह से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल। राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों का आयोजन किस राज्य में हुआ? तो ये हुआ है राजस्थान में। किस राज्य में भारत की पहली वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्थितिजन्य जागरूकता वेधशाला स्थापित की जाएगी? तो ये स्थापित की जाएगी उत्तराखंड में। ग्यारहवीं राष्ट्रीय बीज कांग्रेस 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये हुआ था ग्वालियर में। किस देश ने भारत के साथ राजनयिक संबंध राजनयिक संबंधों की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में एक डाक टिकट जारी किया है? तो ये डाक टिकट जारी किया है मिस्र ने।
किस राज्य सरकार ने देश की पहली education टाउनशिप परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये दी है उत्तर प्रदेश ने। हिंदुस्तान पेट्रोलियम निगम लिमिटेड ने गोबर से संपीड़ित पहली बायोगैस परियोजना कहाँ शुरू की? तो ये शुरू की सांचौर, राजस्थान में। विश्व गुजराती भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है साथियों 24 अगस्त को। किस राज्य ने देश की पहली सरकारी स्वामित्व वाली ऑनलाइन टैक्सी सेवा लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है केरल ने। इकहत्तरवें इंटर सर्विस एक्वेटिक चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये हुआ विशाखापट्टनम में। हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 किसको दिए जाने की घोषणा हुई है? तो ये हुई है भगवंत अनमोल को। होमी भाभा कैंसर अस्पताल और अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? ये स्थित है मोहाली में। विश्व जल सप्ताह 2022 का आयोजन कब से कब तक हुआ? तो ये हुआ 23 अगस्त से 1 सितंबर तक। फहमीदा अजीम, जिन्हें 2022 के पुलित्जर पुरस्कार के लिए चुना गया है, किस देश से हैं? तो ये हैं बांग्लादेश से। हाल ही में F T X crypto cup किसने जीता? तो ये जीता है मैग्नस कार्लसन ने। किससे यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो एंजेला मर्केल। पहला खेलो इंडिया महिला जूडो टूर्नामेंट 2022 कहाँ से शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ था गुवाहाटी, असम से। अगस्त 2022 में भारतीय विदेश मंत्री ने किस देश में भारतीय दूतावास का उद्घाटन किया? तो ये किया था पराग्वे में। किस देश में हाइड्रोजन से चलने वाली यात्री ट्रेनों का दुनिया का पहला बेड़ा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च हुआ है जर्मनी में। एशिया की पहली कागज मिल नेपाल लिमिटेड का लोकार्पण कहाँ किया गया? तो ये हुआ है बुरहानपुर में। हाल ही में चर्चा में रही अन्ना मणि कौन है? तो ये हैं एक मौसम वैज्ञानिक। देश में निर्मित पहला विमानवाहक पोत कौन सा है? तो ये है विक्रांत। महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 26 अगस्त को। भारत और किस देश ने कुशियारा नदी के अंतरिम जल बंटवारे पर समझौता ज्ञापन को अंतिम रूप दिया है? तो भारत और बांग्लादेश। चौदहवीं अंडर 19 पुरुष एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है जापान ने। किस नेता को लिबर्टी मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये मिला है साथियों व्लादिमीर जेलेंस्की को। अनंगताल झील, जिसे हाल ही में राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया गया है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो ये है साथियों नई दिल्ली में। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को। अगस्त 2022 में खादी उत्सव कहाँ आयोजित हुआ? तो खादी उत्सव आयोजित हुआ अहमदाबाद में। लुसाने डायमंड लीग 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता नीरज चोपड़ा ने। नीति आयोग ने किस जिले को सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया है? तो किसको किया है? हरिद्वार को। परिवार कल्याण परिवार कल्याण कार्ड योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। अगस्त 2022 में मार्बल उत्सव कहाँ मनाया गया? तो मार्बल उत्सव मनाया गया नागपुर में। महिला निधि योजना का संबंध किस राज्य से है? तो ये है साथियों राजस्थान से। भारत का पहला भूकंप स्मारक स्मृति वन कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कच्छ में। प्रतिवर्ष परमाणु परीक्षण के विरुद्ध अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 29 अगस्त को। हाल ही में खबरों में रहे लिंथोई चनम्बम किस खेल से जुड़ी है? तो ये जुड़ी है जूडो से। चर्चा में रहा स्वॉर्म क्या है? तो स्वॉर्म एक ड्रोन प्रणाली है। अटल ब्रिज कहाँ स्थित है? तो अटल ब्रिज स्थित है अहमदाबाद में। मध्य भारत के पहले टॉय क्लस्टर का शिलान्यास कहाँ पर किया गया? तो ये किया गया है साथियों इंदौर में। हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे कम प्रजनन दर का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है? तो ये देश है दक्षिण कोरिया। भारत का पहला थ्री मुद्रित डाकघर, थ्री मुद्रित डाकघर कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है बेंगलुरु में। हाल ही में किसे यूरोपीय फुटबॉल महासंघ के वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी चुना गया है? तो किसको चुना गया है? करीम बेंजोमा, बेनजेमा। राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 30 अगस्त को। चर्चा में रहा सुमंग लीला किस राज्य में आयोजित एक पारंपरिक त्योहार है? तो ये है मणिपुर में। मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है दीपिका रॉय ने। हाल ही में कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले तेज गेंदबाज बन गए हैं? तो ये हैं जेम्स एंडरसन। अंतरिक्ष में जाने वाले पहली अमेरिकी मूल निवासी महिला कौन है? तो ये हैं निकोल मान। बी डब्ल्यू एफ विश्व चैंपियनशिप 2022 किसने पुरुष एकल खिताब जीता? तो इसमें जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने। दुनिया के सबसे बड़े वैदिक तारामंडल मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पश्चिम बंगाल में।
प्रतिवर्ष हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह सितंबर को। बहुराष्ट्रीय अभ्यास काकाडू 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। रक्तदान अमृत महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये हुआ था सत्रह सितंबर से एक अक्टूबर तक। हाल ही में कौन सा बैंक इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी करने वाला देश का पहला बैंक बन गया है? तो ये है एच डी एफ सी। हड़प्पा संस्कृति का दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है राखीगढ़ी, हरियाणा में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री गोवंश मोबाइल चिकित्सा योजना शुरू करने की घोषणा की है? तो ये है छत्तीसगढ़। चौहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड्स में बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड किसने जीता? तो ये जीता है सक्सेशन ने। हाल ही में किसके सहयोग से देश में पहली high throughput satellite broadband internet service शुरू करने की घोषणा की है? तो किसके सहयोग से? ह्यूजेस कम्युनिकेशंस इंडिया, इनके सहयोग से शुरू होने वाली है। खाद्य इंडिया द्वारा पहली खादी फैशन शो का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पहला है, पहला खादी फैशन शो का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये है गांधीनगर में। जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज 2022 कहाँ आयोजित हुई? तो ये हुई थी बंगाल की खाड़ी में। वित्तीय मध्यस्थ कोष यानी कि एफ आई एफ किसके द्वारा प्रस्तावित था? तो ये था विश्व बैंक के द्वारा। शंघाई सहयोग संगठन, शंघाई सहयोग संगठन का बाईसवां शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये हुआ था उज्बेकिस्तान में। हाल ही में लिखित वाईफाई ने विश्व, ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है इसमें, कलमनो कार्निवल पुस्तक मेला कहाँ आयोजित हुआ? तो ये है अहमदाबाद में। अंतर्राष्ट्रीय डेयरी संघ विश्व डेयरी सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था ग्रेटर नोएडा में। यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है कार्लोस अल्कराज ने। चर्चा में रहा ऑपरेशन गियर बॉक्स का संबंध किससे है? तो ये है राजस्व खुफिया निदेशालय। भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 17A में stealth frigate Y D one two six five three का क्या नाम है? तो इसका नाम है तारागिरी। 11 सितंबर 2022 को श्रीलंका ने किसे हराकर एशिया कप 2022 की ट्रॉफी जीती? तो किसको हराकर जीती? पाकिस्तान को। किस राज्य में पहली बार नागा मिर्चा महोत्सव 2022 आयोजित किया गया? तो ये हुआ था नागालैंड में। हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पर प्रहार सैन्य अभ्यास किया? तो ये किया था लद्दाख में। हाल ही में किस देश ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया है? तो ये है उत्तर कोरिया।
प्रतिवर्ष विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 सितंबर को। सितंबर 2022 में भारतीय सेना और वायुसेना ने किस राज्य में गगन स्ट्राइक संयुक्त अभ्यास किया? तो ये गगन स्ट्राइक कहाँ किया गया? पंजाब में। हाल ही में किसने मिस अर्थ इंडिया 2022 का खिताब जीता? ये तो ये खिताब जीता है वंशिका परमार ने। हाल ही में डीप फ्रीजर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान है नवासीवां। स्वच्छ अमृत महोत्सव कार्यक्रम कब से कब तक आयोजित किया गया? तो ये किया गया सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक। हाल ही में किस देश ने भारतीय नौसेना के पूर्व प्रमुख एडमिरल सुनील लांबा को मेरिटोरियल सर्विस मेडल से सम्मानित किया है? तो ये किसने? सिंगापुर देश ने। हाल ही में किस भारतीय राज्य ने छात्र योजना छाता योजना सॉरी छाता योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है उड़ीसा ने। पनन पथ परिवहन और जल मार्ग मंत्रालय द्वारा कहां पर राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है लोथल में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पुधुमई पेन योजना शुरू की है? तो ये शुरू की है तमिलनाडु ने। किस राज्य को संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य का अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो ये किया जाएगा पश्चिम बंगाल को। हाल ही में भारत और किस देश ने 26 देशों के लिए काउंटर रैंसमवेयर अभ्यास का आयोजन किया? तो ये किया था ब्रिटेन ने। सितंबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो ये था 132वां। शिक्षा पर्व 2022 का उद्घाटन कहाँ पर किया गया था? तो ये किया गया था नई दिल्ली में। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 8 सितंबर को। सेना के फायर एंड फ्यूरी कॉर्प्स ने कहाँ पर इग्नाइटेड माइंड्स कार्यक्रम की शुरुआत की? तो ये शुरुआत की थी कारगिल में। देश की पहली नेजल वैक्सीन किसके द्वारा विकसित की गई? तो ये की गई भारत बायोटेक द्वारा। हाल ही में किस राज्य में देश का पहला जैव गांव स्थापित किया गया? तो पहला जैव गांव त्रिपुरा में। भारत की पहली माउंटेन बाईसाइकिल विश्व कप प्रतियोगिता की मेजबानी किसने की? तो ये की थी लेह ने। हाल ही में किस राज्य ने एक नई स्कूल स्वास्थ्य योजना सेहत का शुभारंभ किया है? तो ये किया है साथियों हरियाणा ने। हाल ही में किसने बाईसवें दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता है? तो ये बाईसवां दुबई ओपन शतरंज टूर्नामेंट ये जीता है अरविंद चिदम्बरम ने।
इसरो ने इनफ्लेटेबल एरोडायनामिक डिसेलरेटर तकनीक का सफल परीक्षण कहाँ किया? तो ये किया था तुम्बा में। पीएम श्री योजना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है स्कूल से। राजपथ का नया नाम क्या है? राजपथ का नया नाम है कर्तव्य पथ। 6 सितंबर 2022 को सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता कहाँ शुरू हुई? तो ये शुरू हुई थी नई दिल्ली में। गैस्टेक मिलान 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? ये किया गया मिलान, इटली में। किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय मोटे अनाज वर्ष के रूप में जाना जाएगा? तो ये रहेगा 2023। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह है, ये सप्ताह है नहीं है, ये सप्ताह है शायद, वीक। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 2022 की थीम क्या रही? तो ये रही सेलिब्रेट वर्ल्ड ऑफ फ्लेवर। हाल ही में पहला होम्योपैथी अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था दुबई में। चर्चा में रहा सिनर्जी क्या है? तो सिनर्जी है साइबर सुरक्षा अभ्यास। चर्चा में रही the hero of tiger hill किसकी आत्मकथा है? तो the hero of tiger hill ये है योगेंद्र सिंह यादव की। ई समाधान पोर्टल का संबंध किस आयोग से है? तो इसका संबंध है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से। प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इकतीस मई को। राष्ट्रीय उद्यान के अंदर सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा है? तो वो है छत्तीसगढ़। हाल ही में किस संस्थान ने परम आनंद सुपर कंप्यूटर को कमीशन किया है? तो इसको कमीशन किया है IIT Gandhinagar. Gen next democracy network कार्यक्रम किस संस्था या संगठन की पहल है? तो ये है भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद। हाल ही में केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम को कब तक लागू रखने के विस्तार को मंजूरी दी है? तो ये है 2025 से 2026 तक। हाल ही में किस देश ने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? तो जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है रूस ने। 1 जून 2022 को हर घर दस्तक अभियान का दूसरा चरण शुरू होगा। यह किससे संबंधित है? तो यह है कोविड टीकाकरण। हाल ही में किस राज्य में डाक विभाग ने पहली बार ड्रोन का उपयोग करके मेल डिलीवर किया? तो ये है गुजरात। गुजरात में पहली बार ड्रोन का प्रयोग करके मेल डिलीवर किया। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के खिलाड़ियों के लिए राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की घोषणा की है? तो ये की है राजस्थान ने। हाल ही में जारी Forbes thirty under thirty Asia list 2022 में सर्वाधिक प्रविष्टियों की संख्या के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो इसमें है भारत शीर्ष पर।
अक्सर चर्चा में रहने वाली, ये टाइपिंग मिस्टेक थोड़ी सी, अस्त्र मार्क एक एक मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है? हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल। हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच स्थायी सिंधु आयोग की 118वीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये हुई थी नई दिल्ली में। एक जून 2022 को नाबार्ड ने कहाँ पर माई पैड माई राइट्स कार्यक्रम की शुरुआत की? तो ये की थी लेह में। हाल ही में जाने माने शख्सियत कृष्ण कुमार का निधन हो गया है। वे थे एक गायक। हाल ही में किस देश ने संयुक्त अरब अमीरात के साथ एक मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जो अरब देश के साथ अपना पहला बड़ा व्यापार समझौता है? तो ये किया है इजराइल ने। एक जून 2022 को पुरुष हॉकी एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है दक्षिण कोरिया ने। एक से जो दो जून 2022 को शिक्षा मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये किया गया था गांधीनगर, गुजरात में। प्रतिवर्ष विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है एक जून को। हाल ही में किस सार्वजनिक उपक्रम ने जैव विविधता नीति 2022 जारी की है? तो ये की है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड ने। प्रतिवर्ष तेलंगाना का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है दो जून को। चर्चा में रही फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? तो फूलों की घाटी स्थित है उत्तराखंड में। वित्तीय वर्ष 2021-22 में भारत के वस्त्रों के शीर्ष निर्यात गंतव्य देश कौन सा रहा है? यानी कि एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन कौन सा रहा है? अमेरिका। एक जून 2022 को जारी Times Higher Education Asia University ranking 2022 में कौन सा भारतीय संस्थान शीर्ष पर रहा? तो ये रहा Indian Institute of Science Bengaluru. हाल ही में उनसठवें international congress conference of computer expert में टॉप 500 सुपर सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट में किसने, किसी दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर चुना गया? तो ये चुना गया है फ्रंटियर अमेरिका को। हाल ही में किसे नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो का महानिदेशक नियुक्त किया गया? जुल्फिकार हसन को। हाल ही में वेस्टइंडीज के किस खिलाड़ी को पाकिस्तान के तीसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार सितारा ए पाकिस्तान से सम्मानित किया गया? सितारा ए पाकिस्तान तो किसको? डेरेन सैमी को। दो तीन जून 2022 को कहाँ पर स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी का आयोजन किया गया? तो ये किया गया है स्वीडन में। अक्सर राष्ट्रीय समाचार पत्रों की सुर्खियों में रहने वाला शब्द हिमारस क्या है? ये किसको निरूपित करता है? तो हिमारस है एक रॉकेट लॉन्च सिस्टम। हाल ही में भारतीय निर्यातकों और विदेशी क्रेताओं के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के केंद्र के रूप में किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया है? तो किसका? भारतीय व्यापार पोर्टल का शुभारंभ किया गया है।
प्रतिवर्ष विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये है 3 जून को। हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है? एस एल थाउसेन को। जून 2022 में देश का पहला और एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया? तो ये स्थापित किया गया देवस्थल उत्तराखंड में। ऑपरेशन महिला सुरक्षा किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है रेलवे सुरक्षा बल से। हाल ही में किस भारतीय अमेरिकी छात्र ने 2022 स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी में पहली बार स्पेल ऑफ मुकाबले में खिताब जीता है? तो ये किसने जीता है? हरिनी लोगन ने। 4 जून 2022 को खेलो इंडिया यूथ गेम्स किस राज्य में शुरू हुए? ये हुए थे, ये शुरू हुए हरियाणा में। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस देश का नाम बदलने के अनुरोध को स्वीकार कर लिया था? तो ये तुर्की। 3 जून 2022 को आईएनएस निशंक और आईएनएस अक्षय को कहां पर सेवा मुक्त किया गया? तो इनको मुंबई में। 2 जून 2022 को जानी मानी शख्सियत भजन सोपार सोपोरी का निधन हो गया। वे थे एक संतूर वादक। हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने सड़कों और कॉलोनियों का नाम बी आर अंबेडकर के नाम पर रखने की योजना बनाई है? तो यह है नई दिल्ली। प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। चर्चा में रहा पुनीत सागर अभियान का संबंध किससे है? राष्ट्रीय कैडेट कोर से। 3 जून 2022 को शुरू की गई श्रेष्ठ योजना का संबंध किससे है? तो श्रेष्ठ योजना का संबंध है अनुसूचित जाति से। हाल ही में कहां पर आईएएस हेरिटेज सेंटर बनाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो ये हुए हैं चंडीगढ़ में। 4 जून 2022 को किसने फ्रेंच ओपन 2022 में महिला सिंगल का खिताब जीता? तो ये जीता है इगा स्वियातेक ने। 5 जून 2022 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहां पर संत कबीर अकादमी और अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया था? तो ये किया था मगहर, उत्तर प्रदेश में। हाल ही में किस राज्य की एंटरप्राइज आर्किटेक्चर परियोजना को सूचना सोसाइटी फॉर्म 2022 पर संयुक्त राष्ट्र के विश्व शिखर सम्मेलन में सम्मानित किया गया? तो ये था मेघालय। हाल ही में किस संस्था ने देश का पहला कृषि भूमि मूल्य सूचकांक जारी किया है? तो ये जारी किया है आईआईएम अहमदाबाद ने। हाल ही में किस राज्य ने गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम आंचल की शुरुआत की है? तो आंचल की शुरुआत की है राजस्थान में। हाल ही में किस राज्य ने फेसलेस क्षेत्रीय परिवहन कार्यालय लॉन्च किया है? तो ये किया है महाराष्ट्र ने।
प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो ये किया जाता है 7 जून को। 5 जून 2022 को किस देश की पुरुष हॉकी टीम ने F I H hockey five S championship का खिताब जीता? तो ये जीता है भारत ने। हाल ही में किस राज्य ने 100 साल बाद भारतीय लिपस्टिक पौधे की खोज की है? तो ये खोज हुई है अरुणाचल प्रदेश में। 5 से 16 जून 2022 तक भारत और किस देश के बीच संप्रीति एक्स संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन हुआ? तो ये हुआ था भारत और बांग्लादेश के बीच। 5 जून 2022 को शुरू की गई वैश्विक पहल एल I F E में ई किसे संदर्भित करता है? तो ये ई करता है इन्वायरमेंट को। 7 जून 2022 को गृह मंत्री अमित शाह कहाँ पर राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन करेंगे? तो ये पास्ट का है, मतलब पुराना currentaffairs है, तो ये हुआ था नई दिल्ली में। हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण द्वारा ई राइट चैलेंज कार्यक्रम की जारी रैंकिंग में कौन सा शहर देश में पहले स्थान पर है? तो स्थान है, शहर है इंदौर। 2 से 9 जून 2022 तक किस राज्य में कांगड़ा वैली समर फेस्टिवल 2022 का आयोजन किया जा रहा था? तो ये था हिमाचल प्रदेश। चर्चा में रहा मिट्टी बचाओ आंदोलन, save soil, save soil movement किसने शुरू किया था? ये शुरू किया था सदगुरु जग्गी वासुदेव ने। हाल ही में किस झील में मछली पकड़ने वाली बिल्लियों के लिए दुनिया का पहला गणना अनुमान लगाया गया? तो ये था चिल्का झील में। प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है, ये, ये है 8 जून को। 6 जून 2022 को किस देश में बहुराष्ट्रीय शांति वाहिनी अभ्यास एक्स खान क्वेस्ट 2022 आरंभ हुआ? तो ये हुआ था मंगोलिया में। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार 2022 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया? तो ये है विक्की कौशल। 6 जून 2022 को अग्नि 4 यानी कि अग्नि 4 बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। तो ये जो अग्नि 4 है वो क्या है? तो ये है सतह से, से सतह पर मार करने वाली मिसाइल। 5 जून 2022 को जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो 180 में।
सीडीएस की नियुक्ति से संबंधित नियमों में बदलाव करते हुए कितने वर्ष से कम आयु के लेफ्टिनेंट जनरल या जनरल स्तर के सेवारत या सेवानिवृत्त अधिकारी को सीडीएस नियुक्त किया जा सकता है? तो कितने हैं? बासठ वर्ष। हाल ही में वर्ल्ड समिट इंफॉर्मेशन सोसाइटी 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये किया गया था जेनेवा में। पाँच जून 2022 को ब्लू ड्यूक तितली को किस राज्य की राज्य तितली घोषित किया गया है? तो ये है सिक्किम राज्य। हाल ही में बजराम बेगज किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो अल्बानिया। तो ये था हमारे 2000 प्रश्नों की सीरीज का सेकंड पार्ट। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगा हो then please do not forget to subscribe. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning. Thank you and have a nice day.